हाँ बच्चों, राधे राधे। अब हम work done by variable force के कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। सपोज हमारे पास एक प्रॉब्लम है कि एक ब्लॉक है जिसका मास m है और हमने उसको किसी डोरी से बांधा है और डोरी में टेंशन T है और इस पूरे सिस्टम को ए एक्सेलरेशन से हम ऊपर की तरफ लेके जा रहे हैं। तो हमें work डन निकालना है किसी टाइम t के लिए। तो अब हमारे पिछले वाले चैप्टर एनएलएम से हमें ध्यान है कि जब कोई लिफ्ट ऊपर की तरफ जाती है तो उस लिफ्ट के स्ट्रिंग में tension m times of g plus A होता है। तो यहाँ पर वो फोर्स जो work कर रहा है वो टेंशन हुआ और यहाँ पर टेंशन स्ट्रिंग में m times of g plus A है। अब जब ये सिस्टम ए एक्सेलरेशन से ऊपर की तरफ जा रहा है तो टी टाइम में इस सिस्टम ने जो डिस्टेंस कवर किया है वो हम सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन से निकाल लेंगे, जो कि s equal to S naught plus U T plus half A T square है। तो हमारे पास में डिस्टेंस जो आएगा वो हाफ ए टी स्क्वायर है। अब हमारे पास में फोर्स है और डिस्टेंस है, तो work done by tension in time T, तो work डन जो होता है वो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट हो गया। तो हमारे पास में net work done W equal to M times of G plus A A T square by two आता है। एक और एग्जाम्पल लेके चलते हैं। हमारे पास में एक स्प्रिंग है जो शुरुआत में आ, अपनी नेचुरल लेंथ पर थी, मतलब ना तो ये एलोंगेटेड थी ना ही कंप्रेस्ड थी। अब हम इसको x डिस्टेंस से एलोंगेट करना चाहते हैं और उसमें work देखना है। तो work done by spring force in displacement x, तो वो जो work डन होगा वो स्प्रिंग फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट और कॉस 180 होगा, क्योंकि स्प्रिंग फोर्स इस तरफ लग रहा है, मतलब हमने अगर इसको इस तरफ खींचा तो स्प्रिंग फोर्स इस तरफ है और डिस्प्लेसमेंट इस तरफ है। तो हमारे पास में ये work डन आ गया minus F S D X. अब स्प्रिंग फोर्स जो होता है उसको हम माइनस के एक्स से रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये हो गया माइनस के एक्स डी एक्स, ठीक है। तो हमारे पास में total work done in extension from zero to x, तो वो हमारे पास जो work डन होगा माइनस के एक्स डी एक्स का इंटीग्रेशन जीरो से एक्स के लिए। अब के कांस्टेंट है, के बाहर आ जाएगा, तो इंटीग्रल एक्स डी एक्स का, एक्स डी एक्स का इंटीग्रल जीरो से एक्स के लिए करेंगे तो ये एक्स स्क्वायर बाई टू होगा। तो हमारे पास में work done by spring force negative आया, ठीक है।
अब हम एक सवाल लेते हैं कि सपोज हमारे पास में एक variable force ऐसा है और इस variable force के कारण बॉडी x इक्वल टू ज़ीरो से थ्री एक्स नॉट तक डिस्प्लेस होती है। तो यहाँ पर हमने variable force ये लिया और डिस्प्लेसमेंट हमारे पास इतना है। तो हम इस variable force का पहले कर्व बनाते हैं, हम ग्राफिकल मेथड से करेंगे। तो F equal to F naught by x naught times of x minus F naught, इसको हमने कंपेयर किया y equal to m x plus c से। तो यहाँ पर c हमारे पास में नेगेटिव आ गया, तो ग्राफ के लिए सी ए होगा और स्लोप पॉजिटिव है तो ये स्ट्रेट लाइन इस तरह से होगा। तो हमारा ग्राफ ये आया। अब हमें ये देखना है कि ये ग्राफ पर फोर्स कहाँ जीरो होता है। तो फोर्स के जीरो होने के लिए हम इस एक्सप्रेशन को इक्वल टू जीरो कर देंगे। तो F naught x naught x minus F naught equal to zero आया, तो एफ नॉट से एफ नॉट कैंसिल आउट हो गया, तो x equal to x naught पर हमारा फोर्स जीरो होता है। अब हमें थ्री एक्स नॉट पर भी फोर्स देखना है, तो यहाँ पे हमने थ्री एक्स नॉट रखा तो आपके पास में ये जो फोर्स आता है ये टू एफ नॉट आ गया। अब हमें ये ग्राफ निकालना है, ठीक है, तो इस ग्राफ का एरिया निकालना है, मतलब ये पूरा एरिया हमको फाइंड करना है। तो यहाँ पे ट्रायंगल का बेस एक्स नॉट है और हाइट माइनस एफ नॉट। यहाँ पे ट्रायंगल का बेस टू एक्स नॉट है और हाइट टू एफ नॉट है, तो हमारे पास work डन ये रहा, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास में minus x naught F naught by two आएगा और वहाँ पर हमारे पास में twice of x naught F naught. जब इसे हम पूरा सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास में three F naught x naught by two रहेगा। अब हम इसी का सेकंड अप्रोच करते हैं। Work done by variable force में work फोर्स का लाइन इंटीग्रल होता है, तो फोर्स की value F naught x naught x minus F naught d x. अब इसको हम सिंप्लीफाई करके लिखें तो ये हमारे पास हो गया F naught x naught F naught by x naught x d x minus F naught d x. अब इंटीग्रल हमें जीरो से थ्री एक्स नॉट के लिए करना है, तो यहाँ का इंटीग्रेशन होगा x square by two, zero से थ्री एक्स नॉट, और यहाँ का इंटीग्रेशन होगा एक्स जीरो से थ्री एक्स नॉट। तो हमने यहाँ पे नीचे बाई टू बाहर ले लिया। अब upper limit minus lower limit करेंगे तो ये nine x naught square minus zero square और यहाँ पे three x naught minus zero आएगा, तो हमारा एक्सप्रेशन ये रहा।
अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास में ये हो गया three F naught X naught by two. ऐसा ही एक और सवाल लेते हैं, काफ़ी सिंपल है। मान लीजिए जैसे ये सिस्टम है, M1 और M2 किसी डोरी से बंधे हैं और हम इस पूरे सिस्टम को F एक्सटर्नल फोर्स से खींच रहे हैं और ये पूरा सिस्टम x डिस्टेंस तक मूव करता है। तो हमें टेंशन की वजह से work डन निकालना है M1 पर और टेंशन की वजह से work डन निकालना है M2 पर। तो M1 के लिए टेंशन और डिस्प्लेसमेंट दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो यहाँ पे M1 पे work डन टेंशन की वजह से पॉजिटिव आएगा Tx और M2 पर work done minus T X आएगा, क्योंकि M2 पर टेंशन इस तरफ है और डिस्प्लेसमेंट इस तरफ। अगर हम बात करें टोटल work की, टेंशन की वजह से टोटल work, तो दोनों का सम ज़ीरो होगा। तो अगर हम इस पूरे को एज अ सिस्टम बात करें तो टेंशन हमारे यहाँ पर इंटरनल फोर्स है, तो सभी इंटरनल फोर्सेस का सिस्टम में work डन ज़ीरो रहता है। ठीक है, इसके आगे हम एनर्जी के बारे में बात करेंगे बेटा। बाकी आप प्रैक्टिस करें और जो भी डाउट हो अपन क्लास में डिस्कस करते हैं बेटा। राधे राधे।